कि html heading html heading or html h tag can be defined as title or subtitle which you want to display on the webpage किसी पर पकार का अगर हम लोग टाइटल देना चाहते हैं और कोई भी हम लोग text लिखे हैं कोई images लगा हैं किसी भी चीज का हम लोग title देना चाहते हैं तो जैसे मान के चलिए यहां पर जो मैंने यहां पर text लिखा है उसके लिए जो भी हम लोग यहां पर टॉपिक के बारे में लिखे हैं उसके बारे में short title होता है उसको यहां पर हम लोग heading बोलते हैं कि हम लोग उस text को यह भी एक normal नॉर्मल टेक्स्ट है लेकिन वो थोड़ा सा बोल्ड है और थोड़ा सा पॉंड साइस बड़ा है तो इसी परकार से यहां पर six लिखेंगे और यहां को क्लोस करेंगे इस डिस्प्लेश ऑन दो ब्राउजर इन दो बोल्ड फॉर्मेट एंड साइज ऑप टेक्स डिपेंड्स वन थे नंबर ऑफ हैं तो यहां पर हम लोग अखर एच वन यूस कर रहे तो सबसे बढ़ा होगा फिर एच्टू यूस करते हैं थो एकष्ट तो चोटा होगा रहे स्ट्री यूस करेंगे तर्शी थोड़ा सबस्टाब इस प्रकार सा 6 टाइब के हैंडिंस होते हमारे पाद हमारे पाद हेच वन से लेकिए जृच शिक्स तक टिक है एंडर और सिक्स तिफरेंट हैं सिट्ल एंडिंग फिगेंड ट्री सबसे बड़ा है तो यहां पर हम लोग इसको देखते हैं कि कैसे हम लोग इसको यहां पर यूजके तो जनरली जो होते हैं तो किसी भी पेज में अगर हम लोग लगाते हैं तो सर्च इंजिन जो होता है तो अगर हम लोग किसी भी वेब पेज में अगर हम लोग हेडिंग यूज करते हैं तो हेडिंग इस दा वन आप दो मोस्ट सर्च इंजर अप्टिमाइजेशन टूल ठीक है मतलब इसको बोलना चाहिए एक तूल है हमारे पास जो सर्च इंजिन को अप्टिमाइज करता है सब्सक्राइब करता है कुछ-कुछ एलिमेंट्स पकड़ता है उस वेब पेजे से कोई भी मैंने एक वैबसेट बनाए उसने बहुत सारे मैंने टेक्स लिख दिया लेकिन कोई भी हैडिंग उसमें मैंने नहीं लगाए है तो उसमें से टेक्स्ट के वर्ट को थोड़ी को मैंने में तॉपिक सखोजिए तो मैंने अगर हैडिंग में यहां पर दिया मान के चलो कोई एक 도बिक है वही टॉपिक में गूगल में सर्ज करता हूं तो हो सकता है कि वो टॉपिक अगर मैंने हेडिंग में दिया वो टॉपिक वो सर्च करके हमें दिखा दे तो हेडिंग यूज करने का फायदा यही कि सर्च इंजिन ऑप्टिमाइजेशन के लिए बहुत हेल्फुल होता है यह सर्च इंजिन क्या काम करता है कोई भी हम लग कीवाड लिखते हैं चलो है मैंने यहां पर गूगल और गूगल कर लिए यह खुला होगा मैंने यहां पर यूज किया दोर फॉनिवर्सिटी है कि तो मैंने यहां गूनी है लेकिन यहां पर हमको यूर्य पर मील रहा है और भी इसके अंदर बहुत कि जिसके तुरू वो सर्ज कर पा रहा है तो यह गूगल में मैंने सर्ज किया तो यह हैडिंग को पकड़ेगा ठीक है जैसे यहां पर इसने यहाद होनों कहीं ना कहीं कि प्रकार सेब्सक्राइब क्या कर सकते हैं सिसेटब कर सकते सब्सक्राइब के heading टैग एवलेबल है तो सबसे पहले यहां पर देखते हैं एच वन एच वन टैग ओपन होगा और क्लोज होगा इसके बीच में हम लोग क्या लिखेंगे है यहां पर फिर एच टू एचट ट्री ग्लोज होगा एच फॉर मज़ी एच फॉर क्लोज होगा एच फाइफ फाइब क्लोज होगा एच 6 प्रगार के अगशवलेबल है और क्यास फ्रोड़ा चोटा सबसे चोटा होगा अगर मैं इसको रन करूंगा तो आउटपुट कुछ हम लोगो इस प्रकार से यहां पे देखने के लिए लोग डिफाइन किते वो था यह एडिंग टू एडिंग 3 एडिंग 4 एडिंग 5 एडिंग 6 तो इसको हम लोग एक बार रन करके देखते हैं से हमलों को अच्छे से समझना जाएगा कि का तो तो मैं यहां पर नोटद इपंड करता हम्यांद प्लस प्लस उस नौटपेड प्लस-प्लस में यहां पर यूज करूंगा और हम लोग इसको देखते हैं मैं लोग न कर लिया है कि कि सबसे बंद पाइल में आंगा और यहां पर नियूब कर दूंगा ठीख है मैंने यहाँ पर नियू डॉक्टुमेंट ये लिया है पो इस त्य़ूंध को मैंने open किया तो मुझे इसको close भी करना पड़ेगा तो मैंने यहां पर क्या किया stml को open किया और close कर दिया सबसे पहला काम मैं क्या करूंगा इसको save करने का करूंगा फाइल में जाओंगा सेव ऐस करूंगा तिक है यह यहीं पर सब्सक्राइब करें यहां यहां पर लगाऊंगा थोड़ा से स्पेस देखें अंदर में लिखूंगा ठीक है क्योंकि सारे एलिमेंट्स जो हम लोग लिख रहे हैं वह स्टी एमल टैग के अंदर में लिख रहे हैं यहां पर मैं हैड लगा होगा है है ठीक है ठीक है डीяч स्पmeal औफन होगा तो क्लोस भी होगा हाँ धीक है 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 एट उपन और ख्लोज होगा इस हेड के बीच में लिखोंगा टाइसन बदैल है कि थोड़ा संदर में लुँगा और यहां पर लपन होगा तो क्लोस्यूब हां तो यहां में लिख देता हूं है टैग टैमो है वह है टाइटल बार पर डिस्प्ले होगा टाइटल बार पर डिस्प्ले ओगा इसको बारबर सेव इंदर मैंने टाइटल दिया ताइटल कैसे दिया हमने टाइटल टैक के अंदर में तिक है फिर उसका ऐड़ेंगे और यहां पर हम लोग लगोग बॉडिंगे पॉड़ी ओपन हुआ है तो पॉड़ी ठीक है और एच वन को मैं क्लोस कर लूँगा एच वन ठीक है और मैंने इसको कर दिया वैसे यहां पर कि मैंने ओपन के और क्लोस के इसके बीच में यहां पर मैं लिखोंगा एड्डिंग नमबर वन यह मैंने दे दिया अब मैं इसको कॉपी करता हूं और पेस्ट करता हूं ठीक है और यहां पर मैं वन के जगे कर दूंगा टू है कि है तो और एच तो यह हो गया फिर उसके बाद हो जाएगा यह एच थ्री है और यहां एच थ्री हम लोग कर देंगे फिर उसके बाद एच फॉर हो जाएगा है अज़ फॉर यहां पर भी एच फॉर कर देते हैं और यहां पर फिर हो जाएगा एच पाइब अच फाइव यहां पर लिख लिए और यहां पर लास्ट हमारे पास एडिंग टैग है है 6 6 6 तो मैंने इसको सेव कर दिया है इसको सेव कर सकते हैं तो मैंने सेव कर दिया है साइड वैस को ऊपन करके देखते हैं कि यहां से ओपन कर लेता हूं यहां पर हम लोग को दिख रहा है यह हैं यहां पर हम लोग को देखने के लिए सबसें चोटकेंड हाँ अ जोते किसे बड़ा में को देखने इस तो शोट से थोड़ा छोटा है चोटा है सबसे चोटा है तो इस प्रकार से हम लोग यहां पर हेडं एक को कई योज कि और हम लोग ने करद आपर बना कि सब्सक्राइब लोग अपना माइक को म्यूट तो यहां पर हम लोग एक डाउनलोड किये थे सब्सक्राइब प्रियेटर इसमें देखते हैं कि काफी पहले यूज किया था कि यहां से जो प्लस वाल आइकन दिख रहा है यहां से हम लोग टैप करेंगे तो यहां पर नया हम लोग ले सकते हैं लाइक मैं यहां पर देता हूं घर टी एमल कि अंक है यहां यहां पर बहुत सारी चीज़े पहले से हम लोग को मिल जाती है अा थाकर जो पुरा इसको ठीक है और यहां पर वापस से पूरा टाइब कर आप लोग आता होगा यहां पर टाइप करेंगे सब्सक्राइब यहां पर कोजना पड़ेगा यहां पर दिया भी हुआ है कि इसमें शॉर्टकट्स भी दिये होते हैं शॉर्टकट्स कहां से दिये होते हैं अगर लिखने में तकलीफ होगा तो यह वाला ओपर वाला करेंगे तो इसमें यहां पर शॉर्टकट्स दिखिए इसको यहां नीचे ले जाएंगे कि इस प्रकार से यहां पर हम लोको मिल जाता है कि इस प्रकार से यहां पर शॉर्टक्ट्स भी जाता है कि अगर शॉर्टक्ट्स भी जाता है कि इस प्रकार से यहां पर शॉर्टक्ट्स भीजर्बेजस